नवश्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थे टिप्स में आपका स्वागत है आप रात को सोते समय अपने तकी की नीचे क्या रखकर सोते हैं तो ज़्यादा तर लोगों का अंसर होगा मुबाइल फोन लेकिन अगर मैं आपको कहूं आप अपने तकी की नीचे मुबाइल फोन नहीं बलकि लहसून की एक कली को रखकर सोचाएए तो उससे आपको बहुती फाइदे होंगे तो आपको कैसा लगेगा लेकिन दोस्तों ये बात बिलकुल सही है अगर आप तकी की नीचे मुबाइल रखते हैं तो वो आपके शरीर को बहुती नुकसान करता है लेकिन उसकी जगा अगर आप अपने तकी की नीचे लहसून की एक कली रखते हैं तो वो आपके शरीर के लिए काफी फाइदेमन है तो दोस्तों लहसून की कली आपको कैसे फाइदा करती है? आपके शरीर को क्या फाइदे करती है? तो चलिए जानते हैं. सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आप तकी के नीचे मुबाइल रखकर सोते हैं, तो इससे आपको नीद ना आने की प्रॉब्लम हो सकती है. इ आप में आपको बताती हूँ, अगर आप तकी के नीचे लहसून रखकर सोते हैं, तो इससे आपको क्या फाइदा होगा? अगर आपको नीद ना आने की प्रॉब्लम है, तो आपको तकी के नीचे लहसून रखना चाहिए. क्योंकि लहसून के अंदर की गंद हमारे दिमाग आपको बहुत ही शांत करती है, और हमारे दिमाग में पॉजटिव एनरजी लेकर आती है, तो ऐसे में तकी के नीचे लहसून रखने से आपको बहुत ही गहरी नीद आएगी. आज कलके टेंशन भरी लाइफ में नीद ना आना बहुत बड़ी समस्या है, ऐसे बहुत से लो इसके खत्म हो जाएगी, इसके अलावा अगर आपका दिमाग बूस्ट नहीं रहता, यानिके सुबह उठते ही आपको आलस बनाता है, या आपकी मेमरी कम रहती है, तो इसके लिए भी आप लहसून की कली को तकी की नीचे रख सकते हैं, क्योंकि लहसून हमारे दिमाग को लहसून में ऐसी प्रॉपर्टीज हैं, जो आपकी श्रीर में पॉजटिव एनरजी लेकर आती हैं, तो अगर आपको लगता है कि आपकी अंदर जादा नेगटिव एनरजी हैं, तो आप लहसून की कली को तकी की नीचे रख कर सोईए, क्योंकि इससे आपका माइंड फ्रे प्रेशर की प्रॉबलम से आराम मिलता है, लेकिन आज कल देखा गया है कि हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉबलम बहुत से लोगों को है, और इसके लिए वो लोग बहुत से दवाईयां खाते हैं, जो कि आपको साइड इफेक्ट कर सकती हैं, तो अगर आप लहसून की कली का सेवन खाली पेट करेंगे, तो इससे आपके शरीर को काफी फाइदा होगा, और आपका ब्लड प्रेशर मेंटेन हो जाएगा, तो दोस्तों ये हैं लहसून को तकी की नीचे रखने के फाइदे, तो अगर आप लहसून का सेवन भी करेंगे, तो इससे आपको क्या-क्या फ तोस्तों!